हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल GS CAPSULE में। आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। फ्रेंड्स, आप सभी को पता है हम अलग-अलग exams के लिए स्टडी मटेरियल आपको अपने इस चैनल के माध्यम से प्रोवाइड कराते हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके अलावा इसी नाम से हमारा टेलीग्राम ग्रुप भी है, आप वो भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो इसी सीरीज में मैं आपके लिए हिंदी की एक 50 प्रश्नों की श्रृंखला लेकर आता हूं, जिसमें हम अलग-अलग टॉपिक से 50 क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। तो आज हम विलोम शब्द उसमें देखेंगे जो अलग-अलग प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे गए हैं। इससे पहले मैं इसके दो सेट्स ऑलरेडी बना चुका हूं, तो ये हमारा तीसरा सेट है विलोम शब्द का। चलिए शुरू करते हैं। अत्यधिक शब्द का विलोम क्या है? तो इसका होगा अत्यल्प। अगला देखें, रित का विलोम क्या है? तो रित का विलोम होता है अनृत, ऑप्शन ए। रित शब्द का अर्थ आपका क्या होता है? रित शब्द का अर्थ ठीक से जुड़ा हुआ होता है, सत्य या सही या स्वव्यवस्थित होता है। और अनृत शब्द का अर्थ आपका असत्य, गलत या अव्यवस्थित होता है। अगला, उत्कर्ष का विलोम क्या है? तो उत्कर्ष का विलोम है आपका अपकर्ष। विशुद्ध का विपरीत शब्द क्या होगा? विशुद्ध का विपरीत शब्द होगा अशुद्ध। आहत का विलोम शब्द क्या होगा? तो आहत का होगा अनाहत, ऑप्शन ए। अगला देखते हैं, और आहूत का क्या होता है? अनाहूत। आप यहां पर पढ़ सकते हैं, अनाहूत किसका होता है? आहूत का। और हत का क्या होता है? आहत। चारु शब्द का विलोम शब्द बताइए, तो चारु का क्या होगा? अचारु, ऑप्शन बी। शुभ का विपरीतार्थक शब्द क्या है? अशुभ, ऑप्शन डी। के अलावा कुछ और देखते हैं, लाभ का हानि, अमंगल का मंगल, आपत्ति का अनापत्ति। आहार का विपरीतार्थक शब्द क्या है? तो आहार का विपरीतार्थक है अनाहार। आवृत शब्द का विलोम शब्द क्या है? अनावृत, ऑप्शन डी। मूर्त शब्द का विलोम क्या है? अमूर्त, ऑप्शन ए। अनाहूत का आहूत, आविर्भाव का तिरोभाव, अभिज्ञ का अनभिज्ञ और अमृत का विष, गरल या हलाहल। अतिवृष्टि शब्द का सबसे युक्ति युक्त विलोम क्या है? तो अतिवृष्टि का विलोम होगा आपका अनावृष्टि। निम्नलिखित में से अग्रज शब्द का विलोम शब्द कौन सा है? तो अग्रज का क्या होता है? अनुज, ऑप्शन डी। इसके अलावा सहज का विलोम शब्द क्या होगा? असहज। आत्मज का विलोम शब्द क्या होगा? आत्मजा। निम्नलिखित में से सम्मान शब्द का विलोम शब्द कौन सा है? तो सम्मान का होगा आपका अपमान, ऑप्शन बी। अग्रज का विलोम शब्द क्या है? तो ये होगा अनुज, ऑप्शन सी। इसके अलावा देखें तो अक्षत का विलोम शब्द आपका विक्षत और अटल का विलोम शब्द क्या होता है? चंचल। निम्नलिखित में से विलोम शब्दों की दृष्टि से एक युग्म गलत है, वो कौन सा है? तो अनुचर का क्या होगा आपका? परिचर। तो अनुचर और परिचर दोनों आपके सेवक के लिए यूज किए जाते हैं, जो सर्वेंट होता है उसके लिए दोनों शब्द यूज किए जाते हैं। मौन का बात करें तो मुखर बिल्कुल ठीक है, शानदार का शर्मनाक ठीक है, बर्बर का सभ्य, बर्बर भी काफी पूछा जाता है, इसको भी याद रखिएगा।
निम्नलिखित में से मर्त्य शब्द का विपरीतार्थक शब्द क्या है? तो मर्त्य का होगा अमर। मर्त्य का अमर, अमृत का विष या गरल या हलाहल, जीवन का मरण और अजर का जरा। अजर भी काफी पूछा जाता है, इसको भी याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है जरा। इनमें से अनघ का विलोम शब्द क्या है? तो अनघ का विलोम शब्द आपका अघ होता है, जो ऑप्शन में नहीं है, तो इसमें कोई भी ऑप्शन शब्द नहीं है। अघी शब्द का विलोम आपका निरघ होता है, अघी का। आगे चलते हैं 68, दिए गए विकल्पों में से स्फूर्ति शब्द का विपरीतार्थक शब्द बताइए, तो क्या है? आलस्य। इसके अलावा अगर बात करें तो परोक्ष का क्या होगा? प्रत्यक्ष होगा। विगत की बात करें तो इसका आगत होगा और उर्वर का क्या होगा? ऊसर। ये भी काफी पूछा जाता है। यथार्थ का विलोम शब्द क्या है? तो ये है आदर्श, ऑप्शन बी। इसके अलावा देखें तो कृत्रिम का प्राकृत, अनुचित का उचित और यथार्थ का विलोम शब्द क्या होता है आपका? कल्पित। इसका एक और कल्पित भी होता है। अगला देखते हैं, इनमें से कौन सा शब्द प्रस्थान का विलोम है? तो प्रस्थान का विलोम क्या होगा? आगमन। पृथ्वी का विलोम शब्द लिखिए तो पृथ्वी का क्या होगा? आकाश। गोचर का अगोचर, लौकिक का अलौकिक। प्रसारण का विलोम शब्द क्या है? तो प्रसारण का क्या होगा? आकुंचन, जबकि आरक्षण का अनारक्षण। तिमिर का विलोम शब्द बताइए तो तिमिर का होगा आलोक। गगन का विलोम शब्द क्या है? तो गगन का विलोम शब्द होगा, सॉरी गमन का, माफ कीजिए, गमन शब्द का विलोम शब्द आगमन, ऑप्शन सी। कौटिल्य का विलोम शब्द क्या है? तो कौटिल्य का विलोम शब्द होता है आर्जव, ऑप्शन डी। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जा चुका है। कौटिल्य का विलोम शब्द आर्जव। इसके अलावा आर्तव का अनार्तव, मृदु का विलोम शब्द क्या है? कठोर। उद्यम का विलोम शब्द आपका क्या होगा? आलस्य, ऑप्शन बी। तिमिर का विलोम शब्द आलोक, ऑप्शन सी। भौतिक का विलोम शब्द क्या है? भौतिक का विलोम शब्द है आध्यात्मिक। श्री गणेश का विलोम शब्द क्या है? तो श्री गणेश का विलोम शब्द है इति श्री। श्री गणेश मतलब, मतलब किसी कार्य की शुरुआत करना, इति श्री मतलब उसका अंत। समापन का उद्घाटन, अथ का इति और अंत का प्रारंभ। अथ का विलोम शब्द क्या है? तो अथ का विलोम शब्द है इति, ऑप्शन सी। 81 देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा अथ शब्द का विलोम है? तो यह है आपका इति, ऑप्शन ए। अथ का इति हो गया, आदि का अंत, प्रारंभ का समाप्त। अकाल का सुकाल से वही संबंध है जो अथ का किससे है? इति से है, तो अथ का इति, ऑप्शन ए। उद्यम किसका विलोम शब्द है? तो उद्यम अगर बात करें तो इनमें से कोई भी नहीं आपका सही ऑप्शन है, क्योंकि उद्यम आपका निरुद्यम का विलोम शब्द होता है। श्री गणेश का विलोम शब्द क्या है? इति श्री। सौम्य शब्द का विलोम शब्द क्या है? तो यह आपका उग्र, ऑप्शन बी। इसके अलावा बात करें दुर्भाग्य का, आप सौभाग्य का क्या होगा? दुर्भाग्य। शत्रु का विलोम शब्द आपका मित्र और दुराशय का सदाशय।
शीत का विलोम शब्द क्या होगा? शीत का विलोम शब्द होगा उष्ण। कृष्ण का क्या होगा? शुक्ल। ठंड का क्या होगा? गर्म। अगला, यमुना का प्रवाह अविकल है, किंतु वह कहीं गहरी है और कहीं कैसी है? तो गहरी का विलोम शब्द आपका उथली। कृपण का विरुद्धार्थी शब्द चुनिए तो कृपण का विरुद्धार्थी शब्द क्या है? उदार। धूमिल शब्द का विपरीत शब्द क्या है? तो यह है उज्जवल। इसके अलावा अपकर्ष का विरुद्धार्थी शब्द क्या हुआ? उत्कर्ष, ऑप्शन बी। अधम का विरुद्धार्थी शब्द नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन सा है? तो अधम का होगा उत्तम। इसके अलावा अगर देखें तो नेक का क्या होगा? नेक, बुरा तथा नारकीय के विलोम शब्द क्या होंगे? बद, अच्छा और स्वर्गीय। निम्नलिखित में से विलोम शब्द का अर्थ कौन सा है? तो इसमें विलोम का अर्थ कौन सा है? उल्टा। जबकि सीधे का क्या होगा आपका? सरल। कृत्रिम का प्राकृतिक से वही संबंध है जो उर्वरा का किससे है? आपका ऊसर से। दोनों एक दूसरे के विलोम शब्द हैं। कुटिल का विलोम क्या होगा? कुटिल का विलोम होगा रिजु या सरल। निम्नलिखित दिए गए विकल्पों में से विकीर्ण शब्द का विपरीतार्थी शब्द चुनिए तो विकीर्ण का विपरीतार्थी क्या होगा? एकत्र। इनमें से कौन सा शुक्ल का विलोम है? तो कृष्ण आपका शुक्ल का विलोम है। मधुर का विलोम आपका क्या होगा? मधुर का विलोम है कटु। और तीक्ष्ण का क्या होगा? मंद। रिजु का वक्र, श्री गणेश का इतिश्री। परुष का विलोम शब्द क्या है? तो परुष का विलोम है कोमल। फिर देखिए वही दोबारा से रिपीट हुआ, परुष का विलोम शब्द ये दूसरे परीक्षा में पूछा गया, तो ये आपका कोमल है इसका भी। नैसर्गिक का विलोम शब्द क्या होता है? तो नैसर्गिक का होता है आपका कृत्रिम, या आर ओ आर ओ की परीक्षा में भी पूछा गया था। कर्कश स्वभाव की दीप्ति की मित्रता इस स्वभाव की अनीता से बहुत पुरानी है, किससे? कोमल। तो कर्कश का क्या होगा? कोमल। निषिद्ध का विहित ठीक है, वक्र का रिजु ठीक है, कटु का तिक्त ये गलत है, पाश्चात्य का प्राच्य, ये दोनों ही आपके इसमें सी और डी गलत है। तो देखते हैं पाश्चात्य का क्या होगा? पौर्वात्य। मधुर का क्या होगा? तिक्त। कृतज्ञ का विलोम क्या होता है आपका? कृतघ्न। तो कृतज्ञ आपका वन वर्ड में भी या vakyansh ke liye ek shabd में पूछा जाता है, इसका अर्थ होता है उपकार को मानने वाला, ये कृतज्ञ होता है, और उपकार को ना मानने वाला कृतघ्न। अगला देखते हैं, लंबी योग साधना से उसका ओजस्वी चेहरा देखते ही बनता था। तो ओजस्वी चेहरे का विलोम शब्द क्या होगा? तो इसका विलोम शब्द होगा कांतिहीन, ऑप्शन सी। ठीक है, तो यही आज के हमारे करीब हमने चौवन प्रश्न इसमें देखे। इसके मैं और भी सेट्स आपके लिए लाता रहूंगा। तो अगर आपको वीडियोस पसंद आते हो तो प्लीज हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। यहाँ पर आपको ऐसे ही जूनियर असिस्टेंट और, और भी जिस एग्जाम्स में हिंदी पूछी जाती है उसके प्रश्न आपको मिलते रहेंगे। Thank you so much.